नमस्का दोस्तों अपना कुछ न कुछ कॉमें जरूर करना जिसे कि आप संडे के गीवब में पार्टिसेट कर पाए और कल की तरह आज का भी टेकनूस का एक टार्गेट रखते कल मैंने कहा था कि कल के टेकनूस पर साथ लाइक कर देना आपने साथ लाइक किया आज टार्ग आज का सबसे फैला न्यूज है छामी, रियल्मी किसी से भी नहीं कॉरोना भाइरस की तरफ से आप साइन्टिस ने पूरा हर्मान लिया है मादा कॉरोना भाइरस का एंटिटोन इंसानों से तो नहीं बन रहा है इसलिए USA गभर्रमेंट ने कुछ स्पेशल AI सौट्वेर बन वो वक्त आ चुका है कि जहां पार इंसानों के बजाए इंसानों का काम AI सौटर करेगा तो मी 18 शामी का 180 मी का विक्सिल वारा कैमेरा फोन यह लॉंच होने वाला है इंडिया में बहुत ही जल्द यह देठे 35 मार्च और वैसे इसका कहका स्पेसिफिकेशन है यह तो आपको गेस करता हूँ तो Redmi K30 Pro यह बड़ा स्मार्टपोन इस ही वाई ने लॉंच होने बाला है और इसमें दो बहुत ही कमाल का फीचर है पहला कि का जार है कि इसके अंदर जो स्पेशल भेपर चेमबर होगा मतला स्मार्टपोन को ठंड़ करने के लिए जो स्पेशल चेमबर होत देख सकते Redmi K30 Pro में तो pop-up CLP 100% आएगा क्या pop-up CLP में कोई innovation किया जा सकता है obviously किया जा सकता है देखिए blue blue, blue और sky blue का mixture, sky blue, green, red मतलब देख सकते कि एक ऐसा स्मार्टपोन होने बाला है जिसका pop-up CLP उसे हम कस्टमाइज कर सकते हैं और मुझे थे बहुत ही बढ़िया फीचर लगा मैं उमीद करते हूँ कि future में जितने भी pop-up CLP आएगा सभी में यह बाला फीचर तो जरूर होना चाहिए तो Realme अपने एक नया स्मार्टफोन लाँच करने बाला है मैंने काल आपको कहा था कि Realme नार्जो नाम का कुछ लाँच करने बाला है साथ को स्मार्टवाच होगा स्मार्टवाच बिल्कुल भी नहीं Realme की तरब से official confirmation आ चुका है एक बिल्कुल नया स्मार्टफोन सीरीज होने बाला है Realme के अंदर और इस स्मार्टवोन सीरीज का कामी होगा पोको को हराना मतलब पोको जो कम बजट में बहुत ही बड़िया स्मार्टवोन लाँच कर रहा है उसे काउंटर करने के लिए Realme नार्जो लाँच होने बाला है तो देखते हैं कि आकरकार Realme नार 5.3 नोकिया 5.3 और नोकिया 8.2 और वैसे मैं कोशिश कर रहा हूँ कि इसका लाइब श्रीम मैं आपने चैनल पर भी दिखा पाहूँ आज राद 10 बजे तीसे ने गैजरो चैनल को फॉलो करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा और मुझे एक जो न्यूस मिला है कि हो सकता है कि इसमें जो नोकिया 8.2 उसमें स्नैप जाकॉन 765 ज़रूर होगा तो अपो ने एक नया एंटी स्मार्टफोन गेमिंग सिस्टेम लांच किया है इसका मदलब एक ऐसा शॉप्टर ऑप्टिमाइजर होगा जिसके जरीए बहुत स्मार्टफोन समझ लेगा कि उसके सामने जो खेल रहा है उसका उमर कितना है और उस उमर की हिसाब से उस स्मार्टफोन के गेम को वैसी ऑप्टिमास कर देगा जैसे कि आगर आपका उमर कम है तो आपके लिए उस स्मार्टफोन में कोई भी गेम ज्यादा देख तक नहीं रहेगा या फिर आप कोई भी गेम में बहुती बढ़ीया प्रोसेसर लॉन्च कर दिया है, इस प्रोसेसर का नाम है, लोई ही चीप सेट, इसका स्पेलिंग है L-O-I-H-I, का ज़ए कि ऐसा प्रोसेसर है, जो कि चीजोर को शूंग सकता है इसका मतलब इस processor में obviously कोई नाग तो नहीं है लेकिन इस processor के मदद से कोई भी खतरना chemical या फिर उसके अंदर का जो खुश्बू है वह sense करेगा और उसके बारे में data देगा कि उसके अंदर का जो खुश्बू वह क्या चीज़ है तो अब देख सकते के एक बहु जिसे कि जो overall plan का cost वह भी कम हो जाएगा और अगर आप airtel के सारे service इस्तमल करते तो आपको भी कम में सब कुछ मिलेगा आप देखे airtel कर रहा है इसका मतलब जियो obviously करेगा तो sony playstation 5 इसके बारे में कुछ information सामने आ चुका है जैसे कि इसमें होगा AMD Zen 2 series का CPU जो की होगा 3.5 ग्रिगार्ज 1 OctaCore CPU होगा इसमें जो ग्राफिक्स कार्ड वह भी AMD के तरप से होगा जिसमें होगा 36CU और इसका ग्राफिक्स प्रोसेसिंग पावर होगा 10.28 Teraflop और इसमें 16GB GDDR6 बाला ग्राफिस कार होगा और अकर इसके मेमोरी के बात करते तो इसमें 825GB SSD होगा मन्द इसमें आज अपना Galaxy A41 लांच कर दिया है और इसका स्पेसिफिकाशन है 6.1 फुल एजडी प्लास सूपर अमूलेट डिस्प्ले 25 मेगापिक्सेल सेल्पी कैमेरा 48 मेगापिक्सेल क्वार्ट केमेरा 3500 इमेज बैटरी हीलियो P65 प्रोसेसर और 4GB RAM 64GB मेमोरी बैसे यह बाला स स्मार्ट वाच GT 2E जासे कि आप इस टीजर पूश्टर में देख सकते और यह बाला स्मार्ट वाच लांच होगा 26th मर्च को तो एपल ने कालपनर नया लैप्टप लांच किया और टैबलेट लांच किया वैसे मैंने इसके उपर एक छोटा से वीडियो बनाए आई बटन म मैं आपको कह सकते हो कि इस बार ता टैबलेट और लैप्टप लांच हुआ है अच्छा प्रोड़क्ट है लेकिन उतना पीसे पार्फोर्मेश इंक्रीज इस बार नहीं मिला है तो मैंने आपको कहा था भीबो एस सिक्स्नाप्जागों सेवें सिक्टिप जी बाला एक स्मा होना चाहिए 20,000 के आसपास तो कोई किसी को टच नहीं कर रहा क्योंकि का जड़ेक है जो कोई किसी को टच करने से फैलता है इसलिए ड्राइबर लेस कार का डिमेंड बहुत ही बढ़ चुका है एक ऐसा कार कंपनी जिसका नाम है नियो लीक्स जो की एच छोटा सा नया टेक्लोजी इसके बज़े से समने आ सकता है और आज का आक्री नियूज आप इस पिक्चर में देख सकते इस पंची करना में वंडर चिकेन और का जा देखिए दुनिया का सबसे पहला मौडर्न बार्ड है मतला हम जो मौडर्न पक्षी देखते उसका पहला स्पीसीज यह है तो आज का टेक्लोज से ही तक हूँवी देख पसंद आया होगा इस वीडियो के बार में आपका जो भी बिचार है निचे कमेंशेकर में लिकिना बिल्कुल माद भी लिएगा तो मिलत अगले वीडियो पे अब तक stay tuned and always remember think positive, be positive, thank you